कागज़ के खिलौने, कागज़ के खिलौने लो, जहाज़, कागज़ की कश्ती और कागज़ की गाड़ी, सब खिलौने कागज़ के लो। अपनी खेलने की उम्र में छोटी सी गुड़िया चिड़िया जंगल में आवाज़ लगा लगा कर कागज़ के खिलौने बेच रही थी। कागज़ के खिलौने, कागज़ के खिलौने लो, जहाज़, कागज़ की कश्ती और कागज़ की गाड़ी, सब खिलौने कागज़ के लो। मम्मा मम्मा, मुझे कागज़ का जहाज़ लेकर दे, मुझे खेलना है। जग्गू बेटा, कागज़ का जहाज़ इधर लोगे उधर टूट जाएगा। तेरे पापा तुझे सच्ची वाला जहाज़ ला देंगे, बड़े वाला। मुझे यही लेना है, यही लेना है मुझे। अपने बेटे जग्गू की जिद से तंग आकर गोरी कौवी गुड़िया को आवाज़ देती है। सुनो, खिलौने बेचने वाली चिड़िया, यहाँ आओ। जी आंटी, आपको क्या लेना है? मुझे कुछ नहीं लेना, मैं कोई बच्ची हूँ। ये मेरा जग्गू जिद कर रहा है, कागज़ का एक जहाज़ दे दो, देख कर देना कहीं टूट ना जाए। गुड़िया हंसने लग जाती है। <laughs> आंटी, एक रुपए का जहाज़ टूट ही तो जाएगा, ये तो बच्चों का खिलौना है, असल वाला जहाज़ थोड़ी है ये। गोरी कौवी गुड़िया से एक कागज़ का जहाज़ लेकर अपने बेटे जग्गू कौवे को दे देती है। गुड़िया आगे बढ़ती है। कागज़ के खिलौने, कागज़ के खिलौने। गुड़िया दोपहर के बाद थोड़ी देर के लिए एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। एक, दो, तीन, चार, नौ, दस। आज तो पूरे दस जहाज़ बिके हैं। आज मैं अपने भाई के लिए मिठाई लेकर जाऊंगी। जब से गुड़िया की मम्मा बारिश में मर गई थी, तब से लेकर आज तक गुड़िया ही अपने भाई का पालन पोषण कर रही थी। जग्गू नदी किनारे जाकर जहाज़ को ऊपर की तरफ फेंकता है। वो कागज़ का जहाज़ बहुत अच्छी तरह बना हुआ था, इसलिए वो दूर तक जाता है। पहले इधर फिर उधर, नीचे और फिर ऊपर से होता हुआ आहिस्ता आहिस्ता सीधा जाकर नदी में गिर जाता है। कागज़ था, इसलिए कागज़ का जहाज़ नदी में गिरते ही टूट जाता है।
<laughs> अभी तो मैंने इसे खेला भी नहीं था, ये क्या हुआ, मेरा कागज का जहाज टूट गया। <laughs>
रोता हुआ जग्गू कौवा घर जाता है।
मम्मा मम्मा, पहली ही बार मैंने पहली ही बार जहाज को उड़ाया तो वो टूट गया।
जग्गू झूठ बोलता है, वो ये नहीं बताता कि उसका कागज़ का जहाज़ नदी में गिर गया था। उस छोटी चिड़िया ने सारे जंगल के छोटे पक्षियों को पागल बनाया हुआ है। एक दिन तो चलना चाहिए था कागज़ का जहाज़, तू चल मेरे साथ। गोरी कव्वी गुस्से में जग्गू को साथ लेकर गुड़िया के पीछे जाती है। पिद्दी सी चिड़िया, तुम यहाँ बैठकर आराम कर रही हो। बहुत लूट लिया जंगल के पक्षियों को, अब ये नहीं चलेगा। मुझे भी गौरी कहते हैं। आंटी, हुआ क्या है, कुछ बताइए तो। ऐसे लूट लूट कर मैं तुम्हें अमीर नहीं बनने दूँगी। आंटी, एक एक रुपए इकट्ठा करती हूँ मैं, उन पैसों से तो मेरा और मेरे भाई का खाना भी नहीं आता। गौरी कव्वी बहुत गुस्से में थी। गौरी कव्वी गुड़िया की कागज़ के खिलौनों वाली टोकरी उठाकर पेड़ के पास बारिश के खड़े पानी में फेंक देती है और गुड़िया से उसके पैसे भी छीन लेती है। चल चल, भाग जा यहाँ से। आज के बाद अगर मैंने तुझे यहाँ देखा तो तेरे पंख तोड़ दूँगी। गुड़िया रोने लग जाती है और रोती हुई वहाँ से चली जाती है। आ गई, आ गई, मेरी गुड़िया बहन आ गई। मैं नहीं बोलता आज आपसे, आपने इतनी देर क्यों की? और और मेरी मिठाई कहाँ है? गुड़िया चुप थी, वो बात नहीं कर रही थी। गुड़िया बहन, मुझे भूख लगी हुई है, मुझे खाना दे। गुड़िया फूट फूट कर रोने लग जाती है।
<laughs> गौरी आंटी ने मेरे सारे कागज के खिलौने तोड़ दिए और मेरे पैसे भी छीन लिए हैं। <laughs>
वही गौरी आंटी जो एक बार मम्मा से लड़ने आई थी।
हाँ, यही गौरी आंटी।
आज रात जब मम्मा मेरे सपने में आएंगी तो मैं बताऊंगा मम्मा को। उस रात गुड़िया और उसका भाई भूखे ही सो जाते हैं, रोने लग जाती है।
एक अमरूद के पेड़ के नीचे बैठकर माँ, मैं हार गई। मैंने आपसे वादा किया था कि मैं कभी भाई को भूखा नहीं सोने, मगर आज मैं हार गई। माँ, माँ मुझे माफ कर देना।
गुड़िया की सिसकियां सुनकर अमरूद का पेड़ गुड़िया से बात करता है।
छोटी बच्ची, अच्छाई और सच्चाई कभी नहीं हारती। हारती है तो हमेशा बुराई ही हारती है। ये मेरे दो फल तोड़कर घर ले जाओ, एक को खा लेना और दूसरे को रख देना, मगर चांद की रोशनी में।
गुड़िया बहुत खुश हो जाती है और उस अमरूद के पेड़ से दोनों अमरूद तोड़कर ले जाती है। प्यारे दोस्तों, रानो चिड़िया की ऐसी कहानियां सुनने और आधा खुद खा लेती है।
गुड़िया बहन, ये दूसरा अमरूद हम कब खाएंगे?
पेड़ दोस्त ने कहा था कि दूसरे अमरूद को रात चांद की रोशनी में रख देना।
फिर गुड़िया ऐसा ही करती है। गुड़िया दूसरे अमरूद को रात भर
खुद खा लेती है। गुड़िया बहन, ये दूसरा अमरूद हम कब खाएँगे?
पेड़ दोस्त ने कहा था कि दूसरे अमरूद को रात चाँद की रोशनी में रख देना। फिर गुड़िया ऐसा ही करती है। गुड़िया दूसरे अमरूद को रात भर के लिए खुले आसमान के नीचे चाँद की रोशनी में रख देती है। दोनों बहन भाई सो जाते हैं। सुबह हो जाती है। गुड़िया उठती है और रात वाले अमरूद को जाकर देखती है और हैरान हो जाती है। वो अमरूद तो सोने का अमरूद बन चुका था।
कुकू कुकू भाई, यहाँ आओ। देखो, उस पेड़ ने हमारी किस तरह मदद की है।
गुड़िया उस सोने के अमरूद को सुनार के पास ले जाती है और उस अमरूद को बेच देती है। अब गुड़िया के पास इतने पैसे आगे थे जितने उसने कभी सपने में भी ना सोचे थे। वो अपने भाई को अच्छा खाना खिलाती है और फिर गुड़िया बाकी के पैसों से गरीबों की मदद करती है। उस दिन के बाद गुड़िया हर रोज़ अमरूद के पेड़ के पास जाती और वो पेड़ गुड़िया को दो अमरूद दे देता। एक वो खा लेती और दूसरा सोने का बन जाता। गुड़िया का नया और सुंदर सा घर देखकर गोरी कवि गुड़िया के पास आती है। गुड़िया गुड़िया, तुमने ये इतना सुंदर घर कैसे बना लिया? गुड़िया हंसने लग जाती है।
<laughs> कागज़ के खिलौने बेच बेच कर और कैसे?
फिर तो उस काम में बहुत मुनाफा होगा, इसलिए तुम ये काम करती हो। दूसरे दिन गोरी कवि एक टोकरी कागज़ के खिलौनों से भर लेती है। मम्मा, आप कहाँ जा रही हो? जग्गू बेटा, मैं कागज़ के खिलौने बेचने जा रही हूँ, बहुत पैसे हैं इस काम में। अभी गोरी कवि घर से थोड़ी ही दूर गई थी कि बारिश शुरू हो जाती है और उसके सारे कागज़ के खिलौने टूट जाते हैं।